नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको State bank of India का SBI flexi pay home loan के बारे में बताऊंगा। यानी कि ये home loan normal home loan होता है, लेकिन ये जो ये वेरिएंट है, ये जो young generation है जिन्होंने अभी अभी अपनी जॉब स्टार्ट करी है, मेनली ये जॉब, ये वाला होम लोन उन लोगों के लिए है। अब SBI normal home loan और SBI flexi pay home loan में क्या अंतर है, आइए हम इसको कुछ देखकर समझते हैं। देखिए, हर हर किसी का अपना खुद का घर हो, ये हर किसी का सपना होता है। अब होता क्या है, मान के चलिए कोई नवयुवक है जिसकी अभी अभी जॉब लगी है, नया कैरियर स्टार्ट किया है, तो इनिशियली तब कैरियर स्टार्ट किया है तो salary कम होती है, जो कि टाइम के साथ बढ़ती जाती है। अब मान के चलिए low salary पे अगर वो लोन लेना चाहते हैं तो लोन अमाउंट की eligibility कम बैठती है। तो SBI ने क्या किया है कि इसका सॉल्यूशन निकालने के लिए SBI flexi pay home loan लेकर आए। इसके अंदर होता क्या है कि नॉर्मल जो आपको जो salary मिल रही है उससे जो आपकी eligibility कैलकुलेट हो रही है होम लोन की, उसका आपको 20% एक्स्ट्रा मिलता है। वो मैं आपको एक एग्जांपल दे मैं भी समझाऊंगा कि जो भी अमाउंट eligibility आपकी salary की वजह से जो बनती है उसका 20% आपको एक्स्ट्रा मिलेगा। होता क्या है, जैसे जैसे आप कैरियर में आगे बढ़ते जाते हैं आपकी भी ग्रोथ होती है। पहले आप मैनेजर बनेंगे, फिर चीफ मैनेजर बनेंगे, फिर आप सीनियर पोजीशंस लेंगे, तो उस हिसाब से आपकी salary भी बढ़ेगी। तो इसलिए flexipay home loan उन लोगों के लिए बेनिफिट है जिन्होंने अभी अभी अपना कैरियर स्टार्ट किया है young generation के लिए। अब हम नॉर्मल बातें कर लेते हैं इसके बारे में कि क्या है ये। देखिए, होम लोन के लिए मैंने आपको और भी वीडियोस में बताया हुआ है। होम लोन आप घर के कंस्ट्रक्शन के लिए ले सकते हैं, नया घर बनवाने के लिए ले सकते हैं, घर में कुछ रिनोवेशन वगैरह करना है उसके लिए ले सकते हैं, प्लॉट अगर आप घर बनवाने की सोच रहे हैं प्लॉट खरीदने के लिए भी आप लोन ले सकते हैं। और अगर आपने पिछले 12 महीने में अपना कोई कंस्ट्रक्शन किया हुआ है तो उसका रीइंबर्समेंट भी आप करा सकते हैं। अब बात आती है eligibility. जो SBI flexi home loan है वो 21 साल से लेके 45 साल तक का व्यक्ति ले सकता है। लेकिन अगर 45 साल का व्यक्ति भी ले रहा है तो ये उसकी एक कंडीशन होती है कि तब वह 70 साल का हो जाएगा, उसके पहले वह लोन को रीपेमेंट पूरा करेगा। अब आती है रेट ऑफ इंटरेस्ट। SBI में हमेशा एज यूजुअल सबसे सस्ता लोन है, 6.7% से स्टार्ट होती है होम लोन की दरें, जो कि ज़्यादा से ज़्यादा 1% अगर यदि आपका सिबिल स्कोर थोड़ा अच्छा नहीं है तो शायद थोड़ा प्रीमियम आपको देना पड़े।
तो आप सात परसेंट के आसपास अपनी होम लोन की रेट को समझें। अब आता है कि मैक्सिमम अमाउंट तब बैंक कैसे कैलकुलेट करता है कि आपको मैक्सिमम लोन कैसे मिलेगा। देखिए, मैक्सिमम लोन कैलकुलेट करने के लिए बैंक तीन फार्मूले अपनाता है। EMI upon NMI ratio, net जो भी आप टोटल इंस्टॉलमेंट दे रहे हैं उसके उसके डिवाइड करो अपनी नेट मंथली इनकम को, LTV ratio, loan to value ratio और लोन अमाउंट अप्लाइड फॉर, आपने कितने लोन के लिए अप्लाई किया है। सबसे पहले हम एनएमआई और ईएमआई रेशियो देख लेते हैं। यह जो रेशियो होता है जनरली बैंक ये मान के चलता है कि आपकी जो भी salary है उसका 50 परसेंट तक आप इंस्टॉलमेंट में दे सकते हैं और बाकी 50 परसेंट आपको आपके खुद के रोज के खर्चों के लिए चाहिए। अब इसका मैं एक एग्जांपल देता हूँ। मान के चलिए आपका एनुअल पैकेज छः लाख का है तो आपको मंथली पचास हज़ार रुपये मिलते हैं। तो बैंक पचास हज़ार के ऊपर ये समझता है कि आप पच्चीस हज़ार रुपये की इंस्टॉलमेंट हर महीने दे सकते हैं। अब पच्चीस हज़ार की अगर इंस्टॉलमेंट देना है आपको, अब मैं एक सीधा सा कैलकुलेशन करता हूँ। मान के चलिए एक लाख का अगर आप होम लोन लेते हैं तीस साल के लिए, जिसकी रेट ऑफ इंटरेस्ट 6.7 परसेंट है, तो जो मंथली जो आपको ईएमआई पड़ती है उसकी वो छः सौ पैंतालीस रुपये पड़ती है। अगर उस हिसाब से देखा जाए और आपके अगर SBI flexi home loan में देखा जाए तो जो छः सौ पैंतालीस रुपये पर लाख की ईएमआई से आप अगर पच्चीस हज़ार का लेंगे लोन तो उसको आप बीस परसेंट एक्स्ट्रा कर दें तो आपकी eligibility बैठ जाती है छियालीस लाख पचास हज़ार। अगर आप नॉर्मल होम लोन लेते तो यहाँ पर आपकी eligibility बैठती अड़तीस लाख पचहत्तर हज़ार। तो आपने देखा किस तरीके से आपको बीस परसेंट का एक्स्ट्रा बेनिफिट है SBI flexi home loan में। अब बात करते हैं loan to value ratio. Loan to value ratio का मतलब है कि अगर आप घर खरीद रहे हैं एक करोड़ का तो बैंक उस पर आपको 80 परसेंट मतलब 80 लाख रुपए तक का लोन दे सकती है। एग्जाम्पल लीजिए, मान के चलिए आपने लोन अमाउंट 40 लाख के लिए अप्लाई किया है, एलटीवी रेशियो आपकी 80 परसेंट है, तो इसका ये मतलब है कि आप 50 लाख तक का अगर मिनिमम जो आप जो घर खरीद रहे हैं वो 50 लाख तक की उसकी वैल्यू होनी चाहिए। अब रीपेमेंट पीरियड की बात कर लेते हैं। होम लोन में मैक्सिमम रीपेमेंट तीस ईयर का, तीस साल का होता है और मैक्सिमम ये आपको सत्तर साल की एज अटेंड करने के पहले आपको रीपेमेंट करना होता है। मॉरेटोरियम पीरियड, मॉरेटोरियम पीरियड उसको कहा जाता है, मान के चलिए अगर आपने कंस्ट्रक्शन के लिए घर लिया है तो कंस्ट्रक्शन में कुछ तो टाइम लगेगा, छः महीने, आठ महीने, अठारह महीने। तो बैंक क्या कहता है कि आप हमसे लोन ले लें, लेकिन आप पेमेंट तब करें तब आपका घर पूरी तरह बन जाए, यानी कि आपका मॉरेटोरियम पीरियड कंप्लीट हो जाए। तो बैंक मैक्सिमम जो मॉरेटोरियम पीरियड देती है वो 18 महीने तक का देती है।
अगर आप होम लोन ले रहे हैं तो आपको इनकम टैक्स बेनिफिट मिलेंगे ही उस पर। आप इंटरेस्ट पर भी ले सकते हैं इनकम टैक्स बेनिफिट और प्रिंसिपल अमाउंट पेड पर भी आप ले सकते हैं। आज की डेट में SBI में प्रोसेसिंग फ़ीस ज़ीरो है, यानी कि ये ऑफर चलता रहता है, तो अभी हाल फिलहाल तो ये ज़ीरो है। स्टाम्प ड्यूटी आपको पे करनी होती है, जिस भी स्टेट में आप लोन ले रहे हैं वहाँ पर जो भी स्टाम्प ड्यूटी एप्लीकेबल है वो आपको पे करनी है। वैल्यूएशन वाले की फ़ीस आपको पे करनी है, वकील की जो टीआईआर रिपोर्ट आएगी उसकी फ़ीस आपको पे करनी है, और सरसरी चार्जेज जो कि मिनिमम चार्जेस होते हैं पचास या सौ रुपये, वो आपको पे करने हैं। अब किन किन डॉक्यूमेंट्स की आपको रिक्वायरमेंट होती है, देखिए complete application form, PAN card, Aadhaar card, छः दो साल का इनकम टैक्स रिटर्न या फॉर्म सिक्सटीन या दो छः महीने की salary स्लिप। आपको बैंक अकाउंट स्टेटमेंट लाना है छः महीने का एसेट लाइबिलिटी स्टेटमेंट। बहुत सिंपल है, लगभग ये अगर आप सैलरीड क्लास हैं तो आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स होंगे। होम लोन आप डायरेक्ट ब्रांच में जाके भी अप्लाई कर सकते हैं या आप योनो ऐप के माध्यम से भी अप्लाई कर सकते हैं। मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है कि योनो ऐप के माध्यम से आप home loan State Bank of India में किस तरीके से अप्लाई करेंगे, आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके भी देख सकते हैं। दूसरी बात, डिसबर्समेंट ऑफ लोन कैसे होता है, लोन कैसे मिलता है। देखिए, अगर आप प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो डायरेक्ट सेलर के नाम से ड्राफ्ट बनेगा। अगर आप कंस्ट्रक्शन के लिए ले रहे हैं तो आपके अकाउंट में पेमेंट होगा, लेकिन जैसे जैसे कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होगा उस फेस में आपके अकाउंट में पेमेंट होगा। और अगर यदि आप रीइंबर्समेंट के लिए ले रहे हैं तो जो भी आपकी कॉस्ट आई है उसका आपको पेमेंट मिल जाएगा। आप लोन का रीपेमेंट ई एस, ई सी एस और एस I के माध्यम से कर सकते हैं। अगर आपका salary अकाउंट SBI में है तो आप एस I के माध्यम से करेंगे पेमेंट। अगर salary अकाउंट आपका किसी और बैंक में है तो आप ई सी एस के माध्यम से पेमेंट करेंगे। आपको रेगुलर रहना है अपने अकाउंट में, नहीं तो आपका सिविल स्कोर ख़राब हो जाएगा। अगर आपने 90 दिन तक किसी तरह का कोई पेमेंट नहीं किया ड्यू होने के बाद तो आपका अकाउंट एनपीए में स्लिप हो जाएगा और भविष्य में आपको लोन लेने में दिक्कत हो सकती है। Pre closure penalty home loan में जीरो होती है SBI में, आप होम लोन कभी भी बंद करा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा। प्लीज़ मेरा वीडियो आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करवा के रखें बैंकिंग रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए। धन्यवाद फ्रेंड्स।